Hello and welcome to Jayati and mom's kitchen. ठंडियों के दिनों में एकदम फ्रेश स्वीट कॉर्न हमको बाज़ार में देखने के लिए मिल रहे हैं। तो आज हम बनाएंगे स्वीट कॉर्न पालक की बहुत ही हेल्दी और टेस्टी सब्जी, जो बहुत ही आसानी से हम घर में बना सकते हैं। कॉर्न पालक बनाने के लिए हमको चाहिए एक चूड़ी फ्रेश पालक, दो स्वीट कॉर्न, दो टमाटर, दो प्याज और अदरक लहसुन। चलिए तो हम पालक को रफली बड़ी बड़ी कट कर लेंगे। इसको कट करके हम इसको गर्म पानी में थोड़ा सा उबालेंगे। इसके लिए हमने कढ़ाई में पानी डाल दिया है। अब इसको सिर्फ एक उबाल आने तक इसको उबाल लेंगे हम। साथ में स्वीट कॉर्न के भी पीसेस हमने कुकर में डाल दिए हैं। इसकी हम दो सीटी ले लेंगे ताकि हमारे स्वीट कॉर्न भी अच्छे से पक जाए। इस स्वीट कॉर्न में हमने थोड़ा सा नमक भी ऐड कर लिया है। तो चलिए हम इसकी तीन सीटियाँ अच्छे से ले लेंगे। हमको प्याज और टमाटर की प्यूरी बनानी है, इसलिए इसको प्याज को हम रफली चॉप कर लेंगे। साथ में टमाटर को भी हमने रफली चॉप कर लिया है और इन सभी की हमको प्यूरी बना लेना है। तो हमने मिक्सर जार में प्याज ले लिए हैं। प्याज के साथ ही हम लहसुन और अदरक भी मिक्सर जार में डाल देंगे और इन सभी की साथ में प्यूरी बना लेंगे। आप चाहे तो अदरक और लहसुन अलग से भी ग्राइंड कर सकते हैं। तो चलिए हमने बहुत ही अच्छी इसकी प्यूरी बना ली है। साथ में हम टमाटर की भी प्यूरी बना लेंगे। तो टमाटर को भी हमने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और हमने दोनों प्यूरी तैयार करके रख दी है। तब तक हमारी पालक भी उबल के तैयार हो चुके हैं। अब इसका हम पानी छन्नी से छान लेंगे। छन्नी में हमने पूरी पालक डाल दी है और थोड़ी देर के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि इसका पूरा पानी हमारा निकल जाए। पालक को हमने बहुत ही थोड़ा सा उबाला है। अब आप देख सकते हैं कि इसका पूरा पानी निकल गया है। अब इस पालक को भी हम ग्राइंड कर लेंगे। तो थोड़ी थोड़ी पालक डाल के हम इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो इस पालक की भी हमने बहुत ही अच्छी प्यूरी बना ली है। अब हमने जो स्वीट कॉर्न उबाले थे, चाकू की मदद से उसके पूरे दाने हम निकाल लेंगे। ये दाने हम इजीली निकाल सकते हैं। चाकू की मदद से बस आप इस तरह करेंगे तो आपके पूरे दाने इजीली निकल जाते हैं। इसी प्रकार हमने पूरे स्वीट कॉर्न के दाने हमने निकाल लिए हैं। आप चाहे तो इस जगह फ्रोजन स्वीट कॉर्न का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर यदि आपके पास ये वाले फ्रेश स्वीट कॉर्न अवेलेबल है तो आप इसी का इस्तेमाल करें। ये फ्रेश वाले स्वीट कॉर्न खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। इस स्वीट कॉर्न्स को एयरटाइट कंटेनर में आप रख के स्टोर भी कर सकते हैं। ये छः छः महीने तक अच्छे से स्टोर हो जाते हैं। एयरटाइट कंटेनर में पैक करके इसको फ्रीजर में आप स्टोर कर सकते हैं।
और जब सीज़न ना रहे या अवेलेबिलिटी ना रहे स्वीट कॉर्न की, तब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारे सब स्वीट कॉर्न निकाल के तैयार हो गए हैं। कितने फ्रेश ये स्वीट कॉर्न हमारे दिख रहे हैं। तो चलो चलते हैं स्वीट कॉर्न पालक बनाने की प्रोसेस की ओर। तो हमने कढ़ाई में इसके लिए एक से डेढ़ चम्मच तेल ले लिया है। इसमें हम डालने वाले हैं थोड़ा सा जीरा। जीरा अच्छे से तड़कने के बाद हम इसमें डालेंगे दो लविंग, एक सूखी लाल मिर्च, दो से तीन तेज पत्ता, एक बड़ी इलायची। साथ में इसमें आप डाल सकते हैं तीन से चार काली मिरी। इन सभी से हमारे सब्जी में बहुत ही टेस्टी फ्लेवर आता है। अब हम अदरक, लहसुन और प्याज की प्यूरी इसमें ऐड कर देंगे। अब इसको बहुत ही अच्छे से चलाते रहना है। जब तक ये पूरा अपना तेल रिलीज़ ना कर दे, तब तक इसको पकाना है। कुछ टाइम के बाद आप देख सकते हैं हमारी प्याज की प्यूरी बहुत अच्छे से पक गई है और उसने अपना तेल भी रिलीज़ कर लिया है और थोड़ा सा कलर भी इसका चेंज हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे टमाटर की प्यूरी। टमाटर की प्यूरी डालने के बाद इसको हमको अच्छे से चलाते रहना है। चलिए तो इसमें हम कुछ मसाले ऐड कर देंगे। पहले तो डालेंगे स्वादानुसार नमक, इससे हमारी प्यूरी जल्दी से पक जाएगी। साथ में डाल रहे हैं हल्दी पाउडर, थोड़ा लाल मिर्च पाउडर, साथ में डाल रहे हैं एक चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। गरम मसाले से ही इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। चलो तो इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं धीरे धीरे करके टमाटर ने भी अपना तेल रिलीज़ करना चालू कर दिया है और वो अच्छे से पक गए हैं। इसको दो मिनट के लिए हम ढक के और पका लेंगे। चलिए तो हमने ढक्कन खोल लिया है और हमारा टमाटर भी बहुत अच्छे से पक गया है। चलिए तो इसमें हम हमारे कॉर्न सब डाल देंगे। तो हमने इसमें सब कॉर्न्स डाल दिए हैं। एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे।
तो कॉर्न्स में हमारा सब मसाला एकदम मिक्स हो गया है। इसको दो मिनट हम चलाएंगे और हमारी पालक की प्यूरी इसमें डाल देंगे। पालक की प्यूरी डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमने मिक्सर पॉट में थोड़ा पानी डाल के इसमें ये पानी डाल दिया है ताकि मिक्सर पॉट में की भी पूरी प्यूरी हमारी यूज़ में आ जाए। चलिए तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर दें ताकि पूरा मसाला हमारे ग्रेवी में आ जाए। चलिए तो ऑलमोस्ट हमारी पालक कॉर्न की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। इसको हमको अच्छे से उबलने देना है। इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर क्लिक करिए ताकि आपको सभी नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो पालक कॉर्न के साथ आप चाहे तो पराठे सर्व कर सकते हैं या फुल्के रोटी भी सर्व कर सकते हैं। तो इसके साथ हमने फुल्के की रोटी सर्व की है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से फुली फुली रोटी हमारी बनके तैयार हो रही है। पालक कॉर्न के साथ गर्मा गर्म घी लगा के फुल्का रोटी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो खाए, खिलाए और मस्त रहिए। साथ में अदरक, लहसुन, मिर्च, हल्दी का अचार भी मैंने सर्व किया है। इसकी रेसिपी आप मेरे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। तो एंजॉय करिए। Thank you for watching.